फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं PPH के बारे में। PPH के बारे में आपने सुना तो बहुत होगा, लेकिन आपके दिमाग में कई बार क्वेरीज आई होंगी कि आखिर ये PPH होता क्या है। PPH का फुल फॉर्म होता है postpartum haemorrhage. Postpartum haemorrhage का मीनिंग होता है पोस्ट यानी कि बाद में, पार्टम यानी कि डिलीवरी का टाइम और हेमरेज का मतलब ब्लीडिंग, यानी कि डिलीवरी के दौरान और डिलीवरी के बाद जो ब्लीडिंग हो जाती है लेडीज़ को, उसको Postpartum hemorrhage कहा जाता है। जब भी डिलीवरी होती है किसी भी लेडी को तो नॉर्मली 500 से 1000 ml का ब्लड लॉस ये नॉर्मल होता है। इसीलिए हम हर मरीज को बार बार रिक्वेस्ट की जाती है कि आप अपना आयरन की गोलियां लीजिए, अपना हीमोग्लोबिन का लेवल एटलीस्ट आप 12 पॉइंट या 13 पॉइंट कर कर रखिए। अगर आपका हीमोग्लोबिन का पॉइंट 12 या 13 होगा तो अगर ब्लड लॉस होगा तो भी वो नीचे आते आते 10 या 9 पे रुक जाएगा। लेकिन अगर आपका हीमोग्लोबिन लेवल ऑलरेडी कम है, यानी 8 और 9 पे ही चल रहा है, और अगर आपको 1 लीटर ब्लड लॉस हो गया है तो आपको बहुत ज़्यादा डेंजर स्थिति में आप चले जाएंगे, आपको जानलेवा स्थिति हो जाएगी, मरीज को बचाना मुश्किल हो जाता है। तब मरीज के रिश्तेदारों का सबका सवाल होता है कि हमारा मरीज तो बिल्कुल सही था और ऐसी क्या दिक्कत हो गई कि आप मरीज को बचा नहीं पाए, या मरीज के बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो गया, या मरीज को इतने सारे ब्लड की क्यों ज़रूरत पड़ रही है। क्योंकि ये कोई भी डॉक्टर प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि किस पेशेंट को PPH होगा और किस पेशेंट को नहीं होगा। बट हाँ, फिर भी कुछ हाई risk factors होते हैं जिसमें हम एक्सपेक्ट करके चलते हैं कि इस लेडीज़ को PPH हो सकता है। लेकिन आपके हाथ में बहुत बड़ा चीज़ है कि अगर आप अपना हीमोग्लोबिन लेवल बहुत ऊपर रखते हैं, 13 या 14 तक अगर ले जा सकते हैं, तो definitely you can save your life, your family life and doctors life also. क्योंकि जब भी किसी पेशेंट की लाइफ खतरे में जाती है तो डेफिनेटली डॉक्टर की लाइफ भी अटक जाती है, डॉक्टर की लाइफ पे भी खतरा आ जाता है। तो आप सब लोगों से बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है कि प्रेगनेंसी के दौरान जब भी डॉक्टर से मिलते हैं तो डॉक्टर की सलाह का पूरी तरीके से आप आ, उसको माने, फॉलो करें और जो डॉक्टर्स आपको दवाइयाँ देते हैं उनको प्रॉपरली लें, ताकि आपका हीमोग्लोबिन का लेवल, कैल्शियम का लेवल बना रहे। जो Postpartum hemorrhage है जनरली तो 1 लीटर तक होता है, लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी कि 2 लीटर 3 लीटर तक बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस अगर अक्यूटली हो जाता है तो फिर पेशेंट को थोड़ा काफ़ी ज़्यादा रिस्क हो जाता है। और ये रिस्क एक्सपेक्टेड होती है कुछ लेडीज़ के अंदर जिनमें कि जैसे कि बहुत सारे पहले प्रीवियस सिजेरियन यानी कि पहले 2-3 ऑपरेशन हो चुके हैं, या बच्चेदानी के अंदर उसके गांठें हैं, या बच्चे उसके काफ़ी ज़्यादा नंबर में हो चुके हैं, यानी कि मल्टी पैराज या मल्टी ग्रेविडाज होती हैं, यानी कि किसी का तीसरी डिलीवरी, किसी की चौथी डिलीवरी है, और कई बार आपने देखा होगा छठा, सातवां, आठवां बच्चा भी लेडीज़ पैदा कर रही होती हैं। तो जितने ज़्यादा डिलीवरीज के नंबर होंगे उतनी ही ज़्यादा बच्चेदानी के से ब्लीडिंग होने का रिस्क बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर बच्चेदानी में कोई फाइब्रॉइड्स की समस्या है तो भी ब्लीडिंग ज़्यादा हो सकती है, या उसकी पहली डिलीवरी में PPH का रिस्क रहा हो, यानी पहली भी डिलीवरी में अगर ब्लीडिंग हुई है तो इस डिलीवरी में नेक्स्ट डिलीवरी में भी ब्लीडिंग होने की काफ़ी ज़्यादा संभावना होती है।
इसके अलावा कई बार अनप्रिडिक्टेबल कारण भी होते हैं कि जब प्रिडिक्टेड नहीं होता है लेकिन फिर भी किसी कारणवश ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है। जैसे कि ट्विंस डिलीवरी है या ट्रिपलेट डिलीवरी है तो बच्चेदानी का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है और उसको सिकुड़ने में काफ़ी टाइम लग जाता है, तब भी ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है। PPH का हम रोक नहीं सकते बट उसका बचाव कर सकते हैं और बचाव करने का तरीका यही है कि आप पहले से वेल प्रिपेयर्ड रहें, अपने हीमोग्लोबिन का लेवल बढ़ाकर रखें, अपना खाना पीना अच्छा रखें, अपनी बॉडी को स्ट्रांग रखें और जल्दी जल्दी डिलीवरीज प्लान ना करें, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ डिलीवरीज ना हो, यानी कि चौथा पांचवा छठा बच्चा पैदा ना करें, हम दो हमारे दो ही सफिशिएंट होते हैं। और अगर आपकी ऑपरेशन से डिलीवरी हुई है तो आप डेफिनेटली अपना टेक केयर बहुत ज़्यादा करें, क्योंकि उसके बाद भी ब्लीडिंग होने का खतरा रहता है। अगर PPH की बात करें तो ये दो प्रकार का होता है, एटोनिक PPH होता है, एक ट्रॉमेटिक PPH होता है। एटोनिक PPH ऐसा होता है कि जब डिलीवरी हो जाती है तो बच्चेदानी का साइज जो इतना बड़ा होता है वो बच्चेदानी सिकुड़ कर छोटी सी हो जाती है, लेकिन कई बार वो सिकुड़ नहीं पाती है और उसका साइज बड़ा रह जाता है और जिससे उसके अंदर की जो ब्लड वेसल्स यानी खून की नलियाँ जो खुल गई हैं डिलीवरी के वक्त, वो सिकुड़ नहीं पाती और उनसे बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लड लॉस होने लग जाता है, काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग होती रहती है। तो पेशेंट का जो यूट्रस है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाता और उसके टोन खत्म हो जाती है, इसलिए उसे एटोनिक PPH कहा जाता है। इस स्थिति में डॉक्टर बहुत सारी मेडिसिन देता है, जैसे कि ऑक्सीटोसिन देता है, मिथर्जिन देता है, प्रोस्टाग्लैंडिन देता है, जिससे कि यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करे और ब्लीडिंग रुक पाए। बहुत ज़्यादा हैवी डोज भी दे देते हैं, लेकिन फिर भी कई बार दवाइयाँ देते देते भी डॉक्टर ब्लीडिंग नहीं रोक पाते हैं, क्योंकि बच्चेदानी के उसके ऊपर डिपेंड करता है कि पेशेंट की यूट्रस दवाइयों को कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है। और जिन महिलाओं में पहले से PPH होने की संभावना होती है उनकी रिस्पॉन्स करने की क्षमता भी कम हो जाती है, क्योंकि अगर जैसे बहुत ज़्यादा डिलीवरीज हुई हैं तो बार बार सिकुड़ने और फैलने से बच्चेदानी डैमेज हो जाती है, तो उनकी सिकुड़ने की क्षमता कम हो जाती है, इसीलिए उन लोगों में ब्लीडिंग भी ज़्यादा होती है। दूसरा कारण हो सकता है कि कोई टीयर हो गया हो, यानी कोई बच्चेदानी का मुंह फट गया हो, कोई ब्लड वेसल फट गई हो, तो उसको तो बांधा जा सकता है, स्टिच किया जा सकता है और उसको रोका जा सकता है, तो ये तो कंट्रोलेबल है। बट एटोनिक PPH बहुत डेंजरस होता है, उसको रोक पाना काफ़ी मुश्किल होता है, बहुत कोशिश भी होती है और ऐसी स्थिति में कई बार मरीज को बचाने के लिए बच्चेदानी निकालनी पड़ जाती है ताकि कि ब्लीडिंग रुक सके। इसके अलावा अंदर की कई नसों को बांधा भी जाता है, जो बड़ी वेसल्स होती है जहाँ से ब्लड सप्लाई आ रही होती है, जैसे कि इंटरनल आइलियक लाइगेशन किया जाता है, यूट्राइन आर्टरी लाइगेशन किया जाता है, ओवरी आर्टरी का लाइगेशन किया जाता है। तो ये सारे कुछ प्रोसीजर्स सर्जरी के दौरान किए जाते हैं ताकि मरीज की जान बचाई जा सके। लेकिन कई बार डॉक्टर की पूरी कोशिशों के बाद भी मरीज को बचाया नहीं जा सकता, तो इसका मतलब ये नहीं है कि डॉक्टर की लापरवाही के कारण मरीज की जान चली गई है। डॉक्टर अपनी पूरी कोशिश के साथ हमेशा डॉक्टर मरीज की जान बचाने के लिए लगा रहता है।
लेकिन उसके बावजूद भी डॉक्टर भगवान नहीं है और मरीज़ को नहीं बचा सकता। इसलिए आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप अपने मरीज़ का जब भी प्रेगनेंसी होती है तो डेफिनेटली पूरे नौ महीने आप डॉक्टर को दिखाएं। पूरे नौ महीने डॉक्टर जो आपको दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करता है वो लेनी होती है, जो जांचें आपको लिखी जाती है वो करवानी होती है और लेडीज़ का खाने पीने का प्रॉपर ध्यान रखना होता है। अगर आप उसमें आयरन और कैल्शियम की टैबलेट्स उसको देते हैं, इंजेक्शंस की अगर ज़रूरत है तो इंजेक्शंस दें और अगर खाना पीना बहुत अच्छा रखते हैं तो उसका हीमोग्लोबिन का लेवल अगर आप बहुत अच्छा रखेंगे तो डेफिनेटली ब्लड चढ़ाने की नौबत और PPH की नौबत भी काफ़ी कम हो जाती है। दो बच्चों के अंतर चार से पाँच साल का अंतर रखिए, ज़्यादा बच्चे पैदा ना करिए और कम से कम 25 साल के बाद ही लेडी को प्रेगनेंसी कैरी ऑन करनी चाहिए। बहुत कम उम्र में भी अगर ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं तो भी PPH की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है और मरीज की मैटरनल डेथ होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये सब चीज़ें आप रोक सकते हैं, ये आपके हाथ में है। सारी जिम्मेदारी डॉक्टर की नहीं है, मरीज़ की और मरीज़ के रिश्तेदारों की भी जिम्मेदारी होती है। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि जो भी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ प्रेगनेंसी को मजाक में ना लें। It is a not it is a normal thing, but we have to take care of the lady during the whole nine month. पूरे नौ महीने हमें मरीज़ का ध्यान रखना होता है ताकि हम अच्छे एक स्वस्थ माँ और स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सकें। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।